हेलो एवरीवन, आज डेट है थर्टी ऑफ दिसंबर 2021 और The Hindu news analysis में आपका स्वागत है। इस Video में हम The Hindu की इंपॉर्टेंट न्यूज़ को एग्जाम के पॉइंट ऑफ व्यू से डिस्कस करेंगे। नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में Telegram channel volcano IAS academy का लिंक दिया हुआ है। आप Telegram channel volcano IAS academy के साथ में जुड़ सकते हैं। वहाँ पर हर exam means UPSC, state PSC and other exams के पॉइंट ऑफ व्यू से काफ़ी इंपॉर्टेंट इन्फॉर्मेशन आप सभी के साथ में शेयर की जाती है। तो चलो स्टार्ट करते हैं। Video को स्टार्ट करेंगे एक ज्योग्राफिकल मैप क्वेश्चन के साथ में। और आज आपका क्वेश्चन ये है कि साइलेंट वैली नेशनल पार्क कहाँ पर सिचुएटेड है। इसको जाकर के सबसे पहले आपको मैप में व्यू करना है और फिर इससे रिलेटेड हर इंपॉर्टेंट इंफॉर्मेशन एंड फैक्ट्स को आपको कमेंट बॉक्स में टाइप करना है। कल हमने आपसे क्वेश्चन पूछा था तुंगभद्रा रिवर को लेकर के, तो तुंगभद्रा रिवर के बारे में कुछ बेसिक फैक्ट जो हैं वो हम देख लेते हैं। तुंगभद्रा रिवर का जो ओरिजिन होता है वो कर्नाटका स्टेट में टू स्मॉल रिवर्स के रूप में होता है। तुंगा रिवर और भद्रा रिवर के रूप में इसका रीजन होता है। बाद में दोनों जो स्मॉल रिवर हैं वो आपस में मर्ज होकर के तुंगभद्रा रिवर के रूप में फ्लो होती हैं। तुंगभद्रा रिवर कृष्णा रिवर जो हमारे साउथ इंडिया के एक इंपॉर्टेंट रिवर है उसकी राइट बैंक ट्रिब्यूटरीज के रूप में, ट्रिब्यूटरी के रूप में फ्लो होती है। तुंगभद्रा रिवर कर्नाटका से फ्लो होने के बाद में तेलंगाना और आंध्र प्रदेश के जो बॉर्डर एरिया है वहाँ पर फ्लो होती हुई तेलंगाना स्टेट में जाकर के कृष्णा रिवर में मर्ज हो जाती है। तो ये तुंगभद्रा रिवर से इंपॉर्टेंट रिलेटेड इंपॉर्टेंट फैक्ट्स जो हमारे एग्जाम के पॉइंट ऑफ व्यू से इंपॉर्टेंट है। The Hindu का अगर हम डिस्कशन करें तो सबसे पहले The Hindu के फ्रंट पेज पर जो न्यूज़ है वो एफसीआरए एक्ट को लेकर के है। मिनिस्ट्री, यूनियन होम मिनिस्ट्री ने ये बोला है कि जो इसकी जो डेडलाइन है कि जितने भी हमारे इंडिया में नॉन गवर्नमेंटल ऑर्गेनाइजेशन है जिनको फॉरेन से फंड मिलता है, मनी मिलता है, उनको रेगुलेट करने के लिए जो एक्ट है हमारे यहाँ पर foreign contribution regulation act means FCRA act के अंदर उन एनजीओ को अपना रिन्यूअल के लिए अप्लाई करना था। तो हो सकता है कि कुछ प्रोसीजर कोविड की वजह से प्रोसीजर में प्रॉब्लम आ रही है जिसकी वजह से डेट क्या कर सकता है यूनियन होम मिनिस्ट्री एक्सटेंड कर सकता है। ये जो एफसीआरए एक्ट है ना, फॉरेन कंट्रीब्यूशन रेगुलेशन एक्ट, ये हमारे प्रीलिम्स के पॉइंट ऑफ व्यू से भी इंपॉर्टेंट है और मेंस में भी इसको लेकर के क्वेश्चन पूछा जा सकता है। तो एफसीआरए एक्ट सभी को पता है कि 1976 में इसको बनाया गया था। बनाया इसलिए गया था कि फॉरेन जो फंड मिलता है उसको रेगुलेट किया जा सके। फिर टाइम टू टाइम इसमें चेंजेस किया गया कि किस तरीके से और ज़्यादा जो अपना इंस्पेक्शन है उसको हम इंक्रीज कर सकते हैं। 2020 में इसमें कुछ चेंजेस किए गए। चेंजेस करने के दौरान एनजीओ को ये करना था कि आपको हर पाँच साल में अपना जो रिन्यू है वो प्रोसीजर अपनाना है, आपका एक बैंक अकाउंट होना चाहिए, दिल्ली में एसबीआई ब्रांच में। इसके अलावा आपको आधार कार्ड से भी इसको जो भी आपकी जानकारी है उन सबको रेगुलेट करना है और आपका जो भी प्रोसीजर होगा वो एक बैंक अकाउंट के अंडर होगा। इसको लेकर के हालांकि जो एनजीओ है वो सुप्रीम कोर्ट में भी गए हैं, वहाँ पर भी जो सेंट्रल गवर्नमेंट है उन्होंने अपना स्टेटमेंट यही दिया है कि फॉरेन से जो फंड मिलता है वो हमारे India की सिक्योरिटी के लिए एक थ्रेट ना बढ़ करके हमारे India की ग्रोथ और डेवलपमेंट में एक इंपॉर्टेंट रोल प्ले करे वो मनी, इसके लिए इस एक्ट को और ज़्यादा स्ट्रिक्ट और ज़्यादा यहाँ पर इंस्पेक्शन की ज़रूरत है। अभी अगर हम प्रेजेंट टाइम में बात करें तो जब इसमें चेंज हुआ एफसीआरए एक्ट में, उसके बाद में जितने भी हमारे यहाँ पर एनजीओ हैं उनको अपना रिन्यू करवाने की बात थी, तो अगर बहुत सारे जो एनजीओ हैं, एसोसिएशन जो है, उन्होंने अपने रिन्यूएबल रिन्यू जो एप्लीकेशन है उनको सबमिट भी किया है, लेकिन उस पर कुछ प्रॉब्लम हो रही है, मतलब जो काम जितने टाइम में कंप्लीट होना चाहिए था उसमें नहीं हो पाया, जिसको लेकर के अब सेंट्रल गवर्नमेंट बोल रही है कि हो सकता है कि जो रिन्यू डेट है उसको एक्सटेंड कर सकते हैं। यहाँ पर एक सीनियर गवर्नमेंट ऑफिशियल ने स्टेटमेंट दिया है कि 5000 रिन्यूअल एप्लीकेशन जो है वो अभी प्रोसीजर में चल रहे हैं और हमारे India में बाईस हज़ार सात सौ बासठ ऐसे एनजीओ हैं जो एफसीआरए एक्ट के अंडर रजिस्टर्ड हैं। मींस हमारे यहाँ पर बहुत सारे एनजीओ ऐसे हैं जिनको अभी भी रिन्यू एप्लीकेशन के लिए अप्लाई करना है, ताकि जो उनको डोनेशन मिले उनको अच्छे से इंस्पेक्शन किया जा सके और पता चले कि जिस ऑब्जेक्टिव के लिए उनको डोनेशन फंड दिया जा रहा है उसी ऑब्जेक्टिव के लिए वो वर्क कर रहे हैं। Next important article for front page पर ही गोवा जो हमारा यहाँ पर गोवा स्टेट को लेकर के 2018 में सुप्रीम कोर्ट ने कुछ यहाँ पर माइनिंग साइट्स हैं उनको उनको जो लीज दे रखा था उसको बैन कर दिया था। बैन करने का कारण ये था कि इलीगल तरीके से यहाँ पर माइनिंग कुछ हो रही थी, जिसको लेकर के इशू को जब सुप्रीम कोर्ट में रखा गया तो सुप्रीम कोर्ट ने उसको बैन किया। अब वहाँ पर गोवा वाले एरिया में जो माइनिंग एक बहुत बड़ा एक रिसोर्सेज है बहुत सारी पॉपुलेशन के लिए जो उसके ऊपर डिपेंडेंट थी अपने लाइवलीहुड के लिए, जब उसको बैन किया गया तो उसकी वजह से लोग परेशान हुए। फिर कोविड आ गया तो कोविड की वजह से परेशानियां और ज़्यादा इंक्रीज हो गई। तो अब गोवा ने अप्रूवल दे दिया है कि लो ग्रेड आयरन ओर जो है उसका एक्सपोर्ट किया जा सकता है। इसकी वजह से क्या होगा कि जब दोबारा से दोबारा से ऐसे पॉइंट्स खुलेंगे, इंडस्ट्री ऐसे ओपन होंगी जिनके ऊपर जाकर के लोग वर्क कर सकते हैं, तो जो परेशानी है उस परेशानी को काफ़ी ज़्यादा कम किया जा सकता है। अब आयरन ओर की यहाँ पर बात की गई है तो आपको पता होना चाहिए कि हमारे India में कहाँ पर किस क्वालिटी का आयरन ओर मिलता है, कौन-कौन से एरिया में हमारे यहाँ पर रिसोर्सेज हैं आयरन ओर के, ये सब कुछ आपको कंप्लीट व्यू होना चाहिए। नेक्स्ट इंपॉर्टेंट आर्टिकल, यहाँ देखिए एडिटोरियल पेज पर फर्स्ट जो आर्टिकल है एडिटोरियल, यहाँ पर कोविड की जो नई वैक्सीन और नई जो पिल्स बनाई गई हैं उसको लेकर के हैं कि कौन-कौन सी नई दवाइयाँ, कौन-कौन सी नई वैक्सीन यहाँ पर बनाई जा रही हैं। तो यहाँ पर बताया गया है कि देखो इमरजेंसी यूज ऑथराइजेशन हमारे इंडिया में मिल गया है दो और वैक्सीन को, और एक एंटीवायरल ड्रग को भी अप्रूवल दिया गया है। कोर्बेवैक्स जो है वो बाई बायोलॉजिकल ई के द्वारा इसको बनाया गया है, एक प्रोटीन सब यूनिट वैक्सीन है, और कोवैक्स जो है उसको सीरम इंस्टीट्यूट ऑफ इंडिया के द्वारा बनाया गया है। यूएस में पहले ही इनको कुछ अप्रूवल मिला हुआ था, जिसकी वजह से जो कोवैक्स इनिशिएटिव है जिसमें 40% वर्ल्ड की जो पॉपुलेशन है उसको जल्दी से जल्दी प्रायोरिटी में रखा जा रहा है कि वैक्सीनेशन प्रोग्राम दिया जा सके, उसके बेसिस में उस इनिशिएटिव में भी इन वैक्सीन का यूज़ किया जा रहा था। तो अभी तक हमारे इंडिया में दो वैक्सीन कोविशील्ड, अ, कोविशील्ड और कोवैक्सीन, ये तो दोनों हमारे इंडिया में सीरम इंस्टीट्यूट ऑफ इंडिया और भारत बायोटेक के द्वारा बनाई गई है, और एक है स्पुतनिक वी, स्पुतनिक वी। ये तीन जो वैक्सीन है इनको इमरजेंसी यूज ऑथराइजेशन के थ्रू अप्रूवल मिला हुआ था, और दो वैक्सीन अब इसमें और ज़्यादा इंक्लूड हो गई है, जिसके बेसिस पर ये लगता है कि हमारे यहाँ पर वैक्सीनेशन प्रोग्राम है वो और ज़्यादा अच्छे तरीके से जब इम्प्लीमेंट होगा तो हमारी ज़्यादा से ज़्यादा जो पॉपुलेशन है उसको जल्दी से जल्दी वैक्सीनेशन किया जा सकेगा। इसका कारण ये भी है कि कोविड के जो नए वेरिएंट देखने को मिल रहे हैं जिनकी वजह से काफ़ी ज़्यादा इफेक्ट हो रहा है और हो सकता है कि आने वाले टाइम में और ज़्यादा प्रॉब्लम हो, तो इसकी वजह से जो वैक्सीनेशन प्रोग्राम है उसको करने की ज़रूरत है। नेक्स्ट इंपॉर्टेंट आर्टिकल यहाँ पर देखो, अभी एक इशू हुआ। इशू ये हुआ कि इसराइल ने सीरिया का एक पोर्ट है, पोर्ट का नाम है लताकिया, उस पोर्ट को उसके ऊपर मिसाइल अटैक किया, जिसकी वजह से मिसाइल स्ट्राइक होने की वजह से ये जो लटाकिया पोर्ट है जहां पर सीरिया का बहुत ज़्यादा इंपोर्ट एक्सपोर्ट डिपेंड करता है, बहुत ज़्यादा सीरिया जो है अपने इस पोर्ट के ऊपर डिपेंड करता है, उसको ख़त्म करने की कोशिश की इसराइल ने। तो इसकी वजह से ये लगता है कि अभी भी अरब जो कंट्रीज़ हैं वहाँ पर जो कन्फ्लिक्ट है वो एक बहुत ज़्यादा मतलब एक तरीके से इंटेंस वे में वहाँ पर कन्फ्लिक्ट चल रहा है। ये दूसरा सेकंड स्ट्राइक है लटाकिया पोर्ट पर, जो सीरिया का सबसे बिजिएस्ट पोर्ट है। कुछ ही वीक्स में यहाँ पर दोबारा से अटैक किया गया है। अब ये इश्यू क्या है, क्यों यहाँ पर प्रॉब्लम है इसराइल और सीरिया के बीच में, ये हमारे लिए देखने वाली बात होगी। तो पहले मैप में आप व्यू कीजिए सीरिया और इसराइल का जो मैप है, यहाँ देखिए ये मेडिटेरियन सी है और यहाँ पर इसराइल एग्जिस्ट करता है। इसराइल का तो वैसे फ़िलिस्तीन के साथ में भी रेगुलर इशू चलता रहता है, क्योंकि यहाँ पर जो पॉपुलेशन है, फ़िलिस्तीन की जो पॉपुलेशन है उसको एक तरीके से श्रंक कर दिया गया है और जो इसराइल है वो कंप्लीट एरिया को अपने अंडर करने की कोशिश कर रहा है।
तो यहाँ पर बॉर्डर मिलती है इसराइल और सीरिया की। ये जो गोलन हाइट्स है उसको इसराइल ने 1967 का जब सिक्स डे वॉर हुआ था उस टाइम के, उस टाइम में सीरिया के इस एरिया को, ये जो गोलन हाइट्स है वो सीरिया के अंडर आता था, लेकिन बाद में इसराइल ने इसको कैप्चर कर लिया था। तो इसको लेकर के भी इशू है। दूसरा, इसराइल को ये लगता है कि यहाँ पर कुछ ऐसी एक्टिविटीज़ हो रही हैं सीरिया में जो ईरान स्पॉन्सर्ड है। ईरान यहाँ पर स्पॉन्सर कर रहा है, ईरान यहाँ पर वेपन्स भेज रहा है, ईरान, ईरान यहाँ पर जो मिलिटेंट्स हैं उनको प्रोवाइड करवा रहा है, जिसकी वजह से आने वाले टाइम में इसराइल को कुछ थ्रेट हो सकती है, सिक्योरिटी थ्रेट हो सकती है, वहाँ पर जो लैंड एरिया है उसको लेकर के थ्रेट हो सकती है। इसके कारण से जो भी यहाँ पर कुछ ऐसे इस तरीके की एक्टिविटी होती है तो इसराइल उनको स्ट्रक डाउन करने की कोशिश करता है। इसराइल का ये मानना है कि यहाँ पर अगर सीरिया में या फिर इसके जो रीजनल एरिया में अदर कंट्रीज़ में इस तरीके की एक्टिविटीज़ इंक्रीज़ होती रही तो आने वाले टाइम में इसराइल को इस तरीके की थ्रेट मिलना संभव है, पॉसिबल है। तो उन सभी काउंट चीज़ों को काउंटर करने के लिए यहाँ पर इसराइल ने अटैक किया है कि सीरिया जो है एक तरीके से ये लगे कि हाँ इसराइल जो है चाहे आपको कोई भी सपोर्ट करे, हम आपके सामने लड़ने के लिए हमेशा तैयार हैं। तो अभी प्रेजेंट टाइम में जो ईरान कंट्री है उसके साथ में देखो उनके ऊपर कुछ रिस्ट्रिक्शंस लगाए हुए हैं। आप सभी को पता है कि 2015 में एक एक्ट, एक जो लॉ बना था, JCPOA agreement होता है, जिसमें यूएस और फाइव अदर कंट्रीज जो मिलकर के यूएस और ईरान के बीच में एक एग्रीमेंट होता है जिसमें बहुत सारे पॉइंट्स के ऊपर डिस्कशन होता है। लेकिन जब यूएस के प्रेसिडेंट मिस्टर डोनाल्ड ट्रंप बनते हैं तो वो JCPOA act के साथ में क्या कर लेते हैं, अपने आप को विड्रॉ कर लेते हैं, जिसकी वजह से जैसे ईरान के ऊपर रिस्ट्रिक्शंस लगाए हुए थे कि आप यहाँ पर जो हमारी आपका जो न्यूक्लियर वेपन्स है उनको नहीं बनाओगे, न्यूक्लियर जो आपका एक तरीके से पाइल अप नहीं करोगे न्यूक्लियर चीज़ों को लेकर के, तो ये सारे रिस्ट्रिक्शंस थे। लेकिन जैसे ही JCPOA agreement से यूएस पीछे हुआ तो ईरान दोबारा से इनके ऊपर वर्क करने लग गया। हालांकि प्रेजेंट टाइम में ये डिस्कशन चल रहा है कि JCPOA POA जो एग्रीमेंट है उसके ऊपर यूएस वापस आना चाहता है और अदर कंट्रीज़ को साथ में लेकर के ऑस्ट्रिया में इसके ऊपर डिस्कशन मीटिंग्स भी हुई, पहले भी मीटिंग्स हुई, लेकिन वहाँ पर जब प्रेसिडेंट्स के इलेक्शन हुए जिसकी वजह से जो प्रोसीजर है वो कुछ टाइम के लिए रुका और अब दोबारा से उस प्रोसीजर को रिन्यू करने की बात की जा रही है। तो अगर ईरान के ऊपर जो रिस्ट्रिक्शंस हैं उनको हटाया जाता है और नॉर्मल कंट्री के रूप में उनको अवेल किया जाता है, ग्लोबली लेवल पर उनको रिकग्निशन दी जाती है कि हर कंट्री उनके साथ में रिलेशन मेंटेन कर सकता है, तो इसकी वजह से क्या होगा कि ईरान जो अदर कंट्रीज़ को, अदर कंट्रीज़ में जो एक्टिविटीज़ हैं उनको सपोर्ट कर रहा है तो उसके ऊपर भी रिस्ट्रिक्शंस लगेंगी, जिसकी वजह से जो अरब एरिया है वहाँ पर जो प्रॉब्लम है, जो इशू देखने को मिल रहा है, वो प्रॉब्लम काफ़ी ज़्यादा सॉल्व हो जाएगी। Okay, next important article page number 10 पर।
यहाँ देखिए एक सेकेंड, हम्म, यहाँ पर जो फर्स्ट आर्टिकल है वो अप्सा एक्ट को लेकर के है। हमने ये देखा कि नागालैंड में इशू हुआ दिसंबर स्टार्टिंग में और वहाँ पर जो लोकल पॉपुलेशन है उनकी डेथ हो जाती है, तो उसी को लेकर के सेंट्रल गवर्नमेंट ने एक टीम प्रिपेयर की है और इस टीम में जो हमारी आर्मी के ऑफिसर्स हैं वो भी इसमें पार्टिसिपेट कर रहे हैं और पर्सन को भी इसमें इंक्लूड किया गया है और उनको बोला गया है कि आप अप्सा एक्ट को लेकर के अपनी बेसिक ग्राउंड लेवल पर जो रिपोर्ट है उसको प्रिपेयर कीजिए, जिसके बेसिस पर यह देखा जाएगा कि यहाँ पर अप्सा जो एक्ट है वो रेगुलर रहे या उसको रिमूव किया जाए। अप्सा एक्ट के बारे में अगर हम देखें तो प्रीलिम्स के पॉइंट ऑफ व्यू से भी ये एक्ट, ये जो वर्ड है वो इंपॉर्टेंट है और मेंस के पॉइंट ऑफ व्यू से भी इंपॉर्टेंट है। इंटरनल सिक्योरिटी जो हमारा टॉपिक है उससे आप इसको रिलेट कर सकते हो। तो यहाँ पर जो स्टेट गवर्नमेंट है, नागालैंड स्टेट गवर्नमेंट, उन्होंने भी अपना सेपरेट इंक्वायरी को ऑर्डर दिया है कि आप हमारी तरफ से भी, मतलब स्टेट भी अपनी तरफ से इसकी जानकारी हासिल करेगा कि ये जो परेशानी हुई, ये जो इंसिडेंट हुआ वो किस कारण से हुआ। ओके, और नागालैंड में या फिर नॉर्थ ईस्ट वाले एरिया में अगर हम देखें तो रेगुलर इसके लिए प्रोटेस्ट चल रहा है कि अप्सा जो एक्ट है उसको रिमूव किया जाए। 2004 में जब बीपी जीवन रेड्डी कमेटी बनी थी तो उन्होंने भी ये रिकमेंडेशन दी थी अपनी, जब सबमिट की थी अपनी रिपोर्ट को, तो उन्होंने रिकमेंडेशन दी थी कि इसको रिमूव किया जाना चाहिए। तो ये हमने अप्सा एक्ट के बारे में देखा। अप्सा एक्ट आपको पता है कि इसमें 1956 से 57 के टाइम में इसको बनाया गया था और बनाए जाने का कारण ये था कि हमारे इंडिया की जो इंटरनल सिक्योरिटी है उसको स्टेबलाइज किया जा सके। इसकी वजह से आर्मी को स्पेशल पावर दी जाती है अप्सा एक्ट के सेक्शन 3 के अंडर। जब भी किसी एरिया को डिस्टर्ब्ड एरिया डिक्लेयर कर दिया जाता है तो उस एरिया में आर्मी को स्पेशल पावर दी जाती है। नेक्स्ट इंपॉर्टेंट आर्टिकल यहाँ पर एफसीआरए एक्ट को लेकर के ही है। सेंट्रल गवर्नमेंट, बहुत सारे एनजीओ जो हैं, बहुत सारे ऑर्गेनाइजेशन जो हैं, उन्होंने सुप्रीम कोर्ट में ये बात रखी कि ये जो अमेंडमेंट किया गया है, ये जो रिन्यू किया जा रहा है कि हर 5 साल में अपना रिन्यू करवाओ, आप आधार कार्ड से अपने जो अकाउंट है उसको एक तरीके से मेंटेन करो, एसबीआई में आप अपना अकाउंट खुलवाओ। इसकी वजह से क्या हो रहा है कि जो एनजीओ है, नॉन गवर्नमेंटल ऑर्गेनाइजेशन है, उनकी एक्टिविटीज़ के ऊपर रिस्ट्रिक्शन लगाने की गवर्नमेंट कोशिश कर रही है। लेकिन सेंट्रल गवर्नमेंट ने इस बात को जस्टिफाई किया है कि अगर हम रिन्यू नहीं करेंगे तो हमारे यहाँ पर बहुत सारे एनजीओ हैं जिनको फॉरेन फंड मिलता है और उनका यूज़ ऑब्जेक्टिव जो है वो क्लियर नहीं है, उस पैसे का गलत तरीके से यूज हो सकता है। तो गवर्नमेंट का तो ये मानना है कि और भी ज़्यादा टाइटन मॉनिटरिंग होनी चाहिए इन फॉरेन फंड्स की, तभी जा कर के हम सारी जो चीज़ें हैं वो क्लियर हो पाएंगी। Next important article page number 12 पर।
सॉरी, पहले पेज नंबर 10 पर आप एक न्यूज़ और देखिए। यहाँ पर तमिलनाडु जो गवर्नमेंट है उन्होंने अपनी जो नई पॉलिसी है उसको लॉन्च किया है, वीमेन पॉलिसी, उनको उसका जो ड्राफ्ट है उसको प्रिपेयर किया है, उसको अनवेल किया है। इसमें उन्होंने बोला है कि स्कूल में जो गर्ल्स हैं उनके लिए मार्शल आर्ट जो ट्रेनिंग है वो मैंडेटरी होगी। इसके अलावा अगर हम बात करें तो मनरेगा एक्ट के अंडर उन वीमेन को और ज़्यादा 50 एडिशनल डेज़ का और ज़्यादा वर्क दिया जाएगा जो अपने घर में एक तरीके से हेड है, मतलब वीमेन ही उस परिवार को चला रही है, तो उनको 50 डेज़ का अदर से वर्क दिया जाएगा। इसके अलावा पॉलिटिकल पार्टीज़ में 33.3% का भी ड्राफ्ट रखा गया है Tamil Nadu state new policy for women 2021 में, कि जितनी भी पॉलिटिकल पार्टीज़ हैं उसमें 33% जो सीट्स हैं वो वीमेन के लिए होनी चाहिए। Next important article page number 11 पर, यहाँ देखिए, सॉरी पेज नंबर 12 पर, यहाँ पर जो फर्स्ट आर्टिकल है वो हमारे जितने भी इंस्टीट्यूशन हैं, जितने भी हमारे आई आई टीज़ हैं, इंडियन इंस्टीट्यूट ऑफ टेक्नोलॉजी और Indian Institute of Science Bangalore, इनको टॉप 10 सेंट्रल जो इंस्टीट्यूशंस हैं उनमें रखा गया है। इसमें ये माना गया है कि जो अटल इनोवेशन रैंक है उसके बेसिस पर उनको रैंक दी गई है। ये माना गया है कि हमारे इंडिया में जितने भी नए इनोवेशन हो रहे हैं, जितने भी एंटरप्रेन्योरशिप डेवलपमेंट हैं, उनके अकॉर्डिंग इन इंस्टीट्यूट ने काफ़ी अच्छा काम किया है। Atal ranking of institution on innovation achievements A R I I A जो इंडेक्स पब्लिश हुआ है उसमें इनको टॉप रैंक दी गई है और मानना है कि जितने भी ज़्यादा एंटरप्रेन्योरशिप वर्क है उनमें सबसे ज़्यादा सपोर्ट किया गया है इन इंस्टीट्यूट्स के द्वारा। नेक्स्ट इंपॉर्टेंट आर्टिकल, इसमें जो टॉप रैंक है वो the top rank has been backed by the IIT Madras follow by the IIT in Bombay, Delhi, Kanpur and Roorkee. यहाँ पर ओमिक्रॉन को लेकर के है कि ओमिक्रॉन की वजह से हो सकता है कि आने वाले टाइम में काफ़ी पोटेंशियल, अ, नया स्ट्रेन देखने को मिल रहा है, हो सकता है कि इसकी वजह से बहुत ज़्यादा प्रॉब्लम क्रिएट हो जाए। यहाँ पर जो आर्टिकल है वो डिफेंस सिस्टम को लेकर के है। इसमें बताया गया है कि हमारा इंडिया जो है वो धीरे-धीरे अपने आप को इस तरीके से इंक्रीज़ कर रहा है कि हमारे यहाँ पर जो डिफेंस इंफ्रास्ट्रक्चर है वो और ज़्यादा इंक्रीज़ हो सके। अगर हम पहले की बात करें तो हम अदर कंट्रीज़ के ऊपर अपने डिफेंस वेपन्स के लिए काफ़ी ज़्यादा डिपेंड रहते थे, लेकिन प्रेजेंट टाइम में जो आत्मनिर्भर इनिशिएटिव हमारी गवर्नमेंट ने स्टार्ट किया है इसकी वजह से हम हर साल 3000 करोड़ जो है वो बचा रहे हैं। मतलब इतना पैसा हम यहाँ पर इन्वेस्ट करके अपना जो इंफ्रास्ट्रक्चर है उसको डेवलप कर रहे हैं और बहुत सारे ऐसी स्ट्रेटजी है, बहुत सारे ऐसे वेपन्स हैं जिनको इंडिया खुद डेवलप करने लग गया है। तो ये आपको पता होना चाहिए कि आत्मनिर्भर इनिशिएटिव को लेकर के अगर प्लस पॉइंट देखे जाएं तो पूछा जाए क्वेश्चन, मान लो मेंस में क्वेश्चन पूछा जाए कि आत्मनिर्भर निर्भर इनिशिएटिव की वजह से कितना इंडिया जो है वो सेल्फ डिपेंड हो पाया है, तो हर सेक्टर को लेकर के आपको क्या करना है, जब भी आप आंसर करो तो उसको एक वैरायटी दिया करो। वैरायटी में क्या होता है कि बहुत सारे पॉइंट्स को इंक्लूड करोगे, जब भी कोई पॉइंट हो तो उसमें इंक्लूड किया करो हर सेक्टर को, और इसमें आप एक ये जो हमारा डिफेंस सेक्टर है इसको इंक्लूड कर सकते हो। और जब आंसर को आप डाटा के साथ में रखोगे, आप ये बताओगे कि 3000 करोड़ रुपए हम हर साल बचा रहे हैं, इस पे, ये पैसा जो हम पहले अदर कंट्रीज़ को देते थे उसको हम सेव कर रहे हैं, तो इससे इंडिया की जो ग्रोथ है वो तो और ज़्यादा इंक्रीज होगी ना। जब पैसा बाहर जा रहा है वो यहीं रुकेगा तो हमारी जो इकोनॉमिक बूस्टअप है वो देखने को मिलेगा कंट्री में। नेक्स्ट इंपॉर्टेंट आर्टिकल है, यहाँ देखिए फॉरेन पेज पर सबसे पहले वर्ल्ड हेल्थ ऑर्गेनाइजेशन ने वार्निंग दी है कि कोविड के जिस तरीके से नए स्ट्रेन हम देख रहे हैं, डेल्टा, ओमिक्रोन, नए वेरिएंट्स हैं, इसकी वजह से जो केसेज की संख्या है वो बढ़ रही है। और प्रेजेंट टाइम में अगर हम देखें तो पहले की संख्या में भी जो केसेज हैं, मतलब पीक लेवल पर दोबारा से केसेज सामने आने लग गए हैं। तो इसकी वजह से हेल्थ सिस्टम में जो सुनामी, मतलब एक प्रॉब्लम जो है, कोविड सुनामी जो है वो आ सकती है। तो इसके लिए हर कंट्री को अपने आप को पहले ही तैयार रखना चाहिए। वर्ल्ड हेल्थ ऑर्गेनाइजेशन WHO जो वर्ड है उसके बारे में हम कुछ बेसिक फैक्ट्स देखेंगे कि हमारे एग्जाम के पॉइंट ऑफ व्यू से ये कैसे इंपॉर्टेंट हो सकता है। सबसे पहले तो आप इस आर्टिकल को जीएस पेपर 2 और जीएस पेपर 3 दोनों से आप इसको रिलेट कर सकते हो और प्रीलिम्स के पॉइंट ऑफ व्यू से भी वर्ल्ड हेल्थ ऑर्गेनाइजेशन को लेकर के स्टेटमेंट दे देंगे और वहाँ पर आपको क्वेश्चन पूछ ले लेंगे। वर्ल्ड हेल्थ ऑर्गेनाइजेशन की अगर हम बात करें तो 1948 में इसको फाउंड किया गया था और यूनाइटेड नेशन स्पेशलाइज्ड एजेंसी के रूप में, हेल्थ के सेक्टर में स्पेशलाइज्ड एजेंसी के रूप में वर्क करती है WHO. इसका हेडक्वार्टर जेनेवा स्विट्जरलैंड में है। 194 इसके मेंबर स्टेट हैं, 150 कंट्री ऑफिसेज हैं और 6 रीजनल ऑफिसेज भी इसके हैं। ये एक इंटर गवर्नमेंटल ऑर्गेनाइजेशन है और ये मेंबर स्टेट जो हैं उनमें कोलेब्रेशन के साथ में ये वर्क करता है और हर कंट्री की जो मिनिस्ट्रीज ऑफ हेल्थ है उनके थ्रू ये वर्क करता है। इसकी जो बिगनिंग है वो 7 अप्रैल 1948 को हुई थी, इसीलिए हर साल 7 अप्रैल को वर्ल्ड हेल्थ डे के रूप में सेलिब्रेट किया जाता है। The WHO provides leadership on global health matters, shaping the health research agenda, setting norms and standards, articulating evidence-based policy option, providing technical support to countries and monitoring and assessing health trends. मतलब क्या करता है, सपोर्ट भी करता है, टेक्निकल सपोर्ट भी करता है, वहाँ पर देखता है कि किस कंट्री में कौन सी प्रॉब्लम, कौन सी डिजीज चल रही है, उस ट्रेंड को भी एसेस करने की कोशिश करता है। ऑब्जेक्टिव क्या क्या है WHO के? ऑब्जेक्टिव यही है कि हेल्थ, इंटरनेशनल हेल्थ वर्क जो है उसमें एक कोऑर्डिनेटिंग अथॉरिटी और डायरेक्टिंग अथॉरिटी के रूप में वर्क करता है WHO.
इसके अलावा यूएन के साथ में मिल करके एक इफेक्टिव कोलेब्रेशन तैयार करने की कोशिश करता है। बहुत सारी जो एजेंसीज हैं, गवर्नमेंटल हेल्थ एडमिनिस्ट्रेटर्स हैं, प्रोफेशनल ग्रुप्स हैं, उन सभी के साथ में मिल करके हेल्थ के सेक्टर में वर्क करता है। To provide assistance to the government upon request in strengthening health services. मान लो कोई कंट्री ये बोलता है कि हमारे यहाँ पर हेल्थ इंफ्रास्ट्रक्चर जो है वेल डेवलप्ड नहीं है, आप हमें सपोर्ट कीजिए, तो उन कंट्रीज़ को सपोर्ट भी करता है। इसके अलावा साइंटिफिक और प्रोफेशनल जो ग्रुप्स हैं उनके बीच में भी कॉपरेशन बिठाने की कोशिश करता है ताकि हेल्थ के क्षेत्र में और ज़्यादा टेक्नोलॉजी और ज़्यादा एडवांसमेंट लाए जा सके। तो ये हमने डब्ल्यू एच ओ के बारे में बेसिक फैक्ट्स देखे। तो ये आज का हमारा डिस्कशन था। Okay, thank you.